आज ये नमाज बढ़ रहे हैं, कट्रपंती दिखा रहे हैं, हो सकता है कलकोंगा लब्ज याद हो भी रहा हो और हो भी सकता है नमाज बढ़ी जा रही है, ये बहुत ही दुख़द है और चिंदा का मिसे है हिंदू मासवा इसे कदर बर्दास नहीं करेगी अदाब नमशकार, असलोऑने कुम नाजरें, पलपल नियूस के निज रूम से मैं हूँ, आपके साथ नदे मकना दोस्तों, देश में नमाज पढ़ना सबसे बड़ा गुना हो चुका है और तो और जो नमाजों में खलल डाल रहे हैं, पलिस प्रशासन उन लोगों को अंदर करने के बजाए नमाजियों के उपर ही जल्म ढ़ाता हुआ दिखाई दे रहा है जिसकी तस्वीरे मुरादाबाद से सामने आई तो अब ताज़ा तस्वीर मतुरा से सामने आ रही है जहां रोज़ेदार चात्र एक जगा पर नमाज पढ़ते हैं और नमाज का वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल कर दिया जाता है और हिंदु वादी संगठन के लोग कहते हैं कि उनका गुना ये है कि वो सिर्फ नमाज पढ़ रहे थे वो नमाज पढ़ रहे थे कल को लब जिहाद करेंगे और तमाम तस्वीरे जो हैं लोगों के सामने आएंगी यहां आप अपने गोदाम में अपने घरों में अपने रिष्टेदारों के साथ नमाज पढ़ेंगे तो विरोत किया जाएगा कि नई प्रता शुरू करने जा रहे हैं और अगर आप खुले में नमाज अदा करेंगे तो ये लोग लव जिहाद और तमाम ना जाने लेंड जिहाद का नाम दे करके बबाल खड़ा करने की कोशिश करेंगे और ये ताजा तस्वीरे जो हैं रमजान के पाक महीने में लगातार सामने आ रही है किस तरीके से मतुरा से ये वीडियो सामने आया है नमाज पढ़ने का पहले इस वीडियो पर नज़र डाल लीजिए तो दोस्तों आपने देखा के छे साथ चात्र जो है वो रोजे के हालत में नमाज अदा करते हुए संस्क्रिट यूनिवासिटी मत्रा में नमाज पढ़ रहे हैं एक जगा को देख करके जिनका कुछ चात्र वीडियो बना देते हैं वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल होता है और हिंदुवादी संगटन के तमाम नेतागर जो हैं बवाल काटना शुरू कर देते हैं किस तरीके से नमाज को ले करके हिंदुवादी संगिठन से जुड़ी इस महिला ने कमाम बाते कहीं हैं पहले इस वीडियो पर नज़र डालिए जम्मू कश्मीर से कुछ 82 करीब बच्चे आये हुए हैं जो के गौर्मेंट की स्कॉलर्शिप पर जीरो पेमेंट पर यहां पढ़ रहे हैं यह लोग यहां धर्म का प्रचार कर रहे हैं तो दोस्तों आपने देखा किस तरीके से यह महिला नमाज को ले करके क्या-क्या बोलती हुई दिखाई नहीं दे रही यह साफतोर पर कह रही है कि नमाज पढ़ना सबसे बड़ा गुना है इन्हें तो नमाज पढ़ना ही नहीं चाहिए था और वहाँ पर चात्र चात्राएं भी बढ़ती हैं यह कश्मीरी चात्रे हैं यह लोगों का और हिंदू धन का अपमान कर रही है और तो और यह लब ज तो दोस्तों आपने देखा कि किस तरीके से हिंदू मास अभा का येनेता ये कहता हुआ दिकाई दे रहा है कि नमाज पढ़ना सबसे बड़ा गुना है इन्होंने हिंदू भावनाओ को आहत किया है अब इस वीडियो को देख करके किस तरीके से ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि हिंदू भावनाओं का इन लोगों ने आहत कर दिया रोजे की हालत में नमाज की पाबंदी से करते हुए नमाज अदा करते हुए ये च्छात्रों का गुनाज सिर्फ इतना है कि ये सिर्फ मुसल्मान है और अफसोस इस बात का है कि फुलिस प्रशासन चात्रों को प्रोटेक्ट करने के बजाए वो हिंदू वादी संगिटनों के साथ कंदे से कंदा मिला करके खड़ा हुआ दिखाई देता है यही मुरादाबाद की तस्वीर में सामने आया जहां इन लोगों को सबक सिखाना चाहिए था वहां तरावी की नमाज रोग दी गई और किस तरीके से पुलिस प्रशासन और कॉलिज मेनेजमेंट ने पल्ला जहाड़ा है मुस्लिम चात्रों से आपको बता दे कि उत्तरपरदेश के प्रतिष्थित संस्थानों में शुमार मत्रा की संस्कृती यूनिवसिटी में नमाज पढ़ने को लेकर विवाद बढ़ता जा रहा है विश्विद्याले का एक वीडियो इन दिनों सोशल मीडिया में तेजी से वाइरल हुआ जिसमें कुछ मुस्लिम चात्र विद्याले परिसर में बने गार्डन में नमाज पढ़ते देखे जा रहे हैं ये चात्र जम्मु कश्मीर के बताए जा रहे हैं जो स्कॉलर्शिप संस्कृती यूनिवसिटी में पढ़ाई कर रहे हैं यही नहीं नमाज अलग-अलग जगाहों में खुले मैदान में बेफिक्र होकर पड़ी जा रही थी तो वहीं इसका विध्यारतियो द्वारा वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर वाइरल कर दिया क्या जहां देखिए किस तरीके से हिंदू-मुस्लिम की आग पहल चुकी है कि साथी चात्र ही वीडियो बना करके सोशल मीडिया पर वाइरल कर रही है किस तरीके से जहन को बना दिया गया है लोगों के कि सहाब नमाज पढ़े तो वीडियो बनाओ और सोशल मीडिया पर वाइरल करो ताकि फिर इसके उपर सियासत की जा सके और आकिर कार क्या गुना है अगर नमास उन लोगों ने पढ़ लिया क्योंकि खुले में तो भजन किर्टन भी होते हैं यात्राएं भी निकलती हैं तमाम चीजे हो सकती ही पुझा अरचिना करते हुए भी लोग दिखाई देते हैं पर कभी उन चीजों पर रोक नहीं लगाई जाती कभी उन लोगों को जेल की सलाकों के पीछे नहीं डाला जाता पर यहां नमास पढ़ना गुना बता दिया गया है आपको बताते हैं कि जब इस मुद्दे को लेकर विश्विद्याले के वाइस चंसलर सचिन गुपता से बात की गई तो उन्होंने इस विश्य में कुछ भी बताना उचित नहीं समझा और पूरे मामले में पल्ला जाडते नजार आए संस्कृत युनिवर्सिटी में हुई घटना से हिंदू संगटनों में काफी आक्रोश है अखिल भारत हिंदू मा सभाद्वारा जिला अधिकारी को ग्यापन सौपते हुए इस मामले में कड़ी कारवाई की मांग की है सवाल ये है कि विश्विद्याले परिसर जब ऐसे मुद्दों की अंदेखी करेगा तो नियमों के मताबिक कारवाई की उमीद किस से नज़र आएगी अब इसमें कारवाई क्या की जानी चाहिए यहाँ वाइस चैंसलर ने इस पूरे मामले से पल्ला जाड लिया अब इसके बाद सवाल ये खड़ा हो जाता है कि जिन चात्रों ने इन मुस्लिम चात्रों का वीडियो वाइरल किया और जिस तरीके से हिंदुवादी संगटन के लोग कांड़ा मचा रहे है कल को उनकी आइडिन्टी देख करके उनके उपर हमला होता है किसी प्रकार से तो उसका जिम्मेदार कौन होगा ये सबसे बड़ा सवाल खड़ा हो जाता है ये विवाद ऐसे समय में सामने आया है जब दो दिन पहले ही देश की राज़ानी लखनाओं में इस दित ख्वाजा मुहिनुद्दिन चिष्टी भाषा विश्विद्याले में इफ्तियारी की मांग को लेकर होस्टल के चातरों ने कुलपती आवास का घेराव किया मौके पर पहुची पुलिस ने चातरों को किसी तरह शांत कराया सवाल ये है कि शेक्षनिक संस्थानों में मजभब और उससे जुड़ी बातों को किस हद तक मनजूरी दी जानी थी शेक्षनिक संस्थान सभी जाती पंथ और धर्म के चातर चातराओं के साथ सम्मानता का व्यहवार कैसे लागू करेंगे अब यहाँ ये दावे किये जा रही है जो यूनिवर्सिटीज में कॉलेजिज में स्कूलों में मंदिरे बने हुए हैं उसका क्या यहाँ छीता कशी का आरोप लगाने का वक्त नहीं है यहाँ वक्त है इनसानियत की मिसाल कायम करने का पर कुछ लोगों के दिलों में इस तरीके से गंदगी भर दी गई है कि साहाब मुसल्मान अगर घर में नमाज अदा करता है तरावी की तो विरोध करो के नई प्रता शुरू करने वाले हैं और अगर खुले में जाकर के नमाज पड़े तो इस बात का विरोध करो के साहाब ये तो लेंड जियाद या तो लग जियाद करने वाले हैं ये किस तरीके से देश की तस्वीरे सामने आ रही हैं जो बार बार सवाल ख झाल